नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग Hindi व्याकरण के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे और जो कि अति लघु उत्तरीय है, मीन्स वन लाइनर क्वेश्चंस है। कैसे लिखना है आपकी परीक्षा में। अगर अति लघु उत्तरीय की आप परीक्षा दे रहे हैं, मीन्स आपका जो प्रश्न पत्र बन रहा है वह अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, तो आपको किस प्रकार से उसका उत्तर देना है ये भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो आपको सर्वप्रथम हम अपना प्रश्न दिखाएंगे, उसके बाद आप उसका उत्तर बताइएगा। अगर नहीं बताएंगे तो देखते रहिएगा इस वीडियो को लास्ट तक, तो आपको सारे उत्तर मिलते चले जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और उससे पहले क्या करना है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करना मत भूलिएगा। तो बस शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने कि कन्नड़ किस परिवार की भाषा है ना। ये जो भाषा कन्नड़ है वह किस परिवार की है, आपको ये इसका उत्तर देना है। तो क्या होगा दोस्तों, किस परिवार की भाषा है, तो आप इसका उत्तर कैसे लिखेंगे, तो इसका उत्तर आप लिखेंगे कन्नड़ द्रविड़ परिवार की भाषा है। अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो अगला प्रश्न है कि संयुक्त व्यंजनों के नाम बताइए। ठीक है, तो इसका नम, आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका उत्तर आप अपनी पुस्तिका में लिखिए कि संयुक्त व्यंजनों के नाम बताना है, तो क्या होगा, तो वो होगा संयुक्त व्यंजन है छ, छ, त्र, ज्ञ और री। छ, त्र, ज्ञ और री क्या है, यह संयुक्त व्यंजन माने जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि लुप्त स्वर किसे कहते हैं। तो लुप्त स्वर किसे कहते हैं, जो स्वर लुप्त होता है उसे किसे कहते हैं, तो जहां दो मात्राओं से अधिक समय लगे, जैसे ओम, हम ओम बोलते हैं ना, तो ओम में क्या होता है, दो मात्राओं में क्या लगे, अधिक समय लग रहा है, तो वहां पे कैसा हो जाएगा, वो लुप्त स्वर कहलाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि अंधकार शब्द का समानार्थी शब्द क्या होगा। ठीक है, जो शब्द अंधकार है उसका समानार्थी शब्द क्या है, तो अंधकार का समानार्थी शब्द क्या होगा, इसका उत्तर आप लोग बताइए। तो अंधकार का समानार्थी होगा तम, तिमिर और अंधेरा, है ना। तम, तिमिर, अंधेरा, इन तीनों का अर्थ क्या होता है, अंधकार होता है, है ना, ये पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है आपका, आयोगवाह से आप क्या समझते हैं। आयोगवाह से आप क्या समझते हैं, इसका उत्तर बताइए कि आप अयोगवाह से क्या समझते हैं। तो अयोगवाह से अंग और अह अयोगवाह कहलाते हैं ना, तो अंग और अ जो होते हैं वह अयोगवाह कहलाते हैं। ठीक है, यही आपको लिखना है। अगला प्रश्न है आपका, ग्वाला क्यारी किस प्रकार के वर्ण है? ग्वाला क्यारी किस प्रकार के वर्ण है? इसका उत्तर बताइए दोस्तों। तो इसका उत्तर क्या होगा आप लोग बताइए, पहले खुद से प्रयास करते रहिएगा। तो यह है संयुक्त वर्ण है ना। तो ग्वाला और क्यारी किस प्रकार का वर्ण है? तो ग्वाला और क्यारी संयुक्त वर्ण है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। तो श्रुतलेख क्या होता है, है ना? तो इसका उत्तर आप लोग बताइए कि श्रुत लेख क्या होता है। श्रुत, श्रुत का क्या मतलब होता है? सुनना, लेख का मतलब लेख। तो श्रुत लेख का क्या मतलब होता है? तो सीधे इसका उत्तर क्या हो जाएगा? शब्दों को सुनकर लिखना क्या होता है? श्रुत लेख कहलाता है, है ना। इसका उत्तर आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि Hindi में कितने स्वर हैं? Hindi में कुल कितने स्वर हैं? इसका उत्तर आप बताइए। तो जिन लोगों को पता होगा उसका उत्तर आप लोग तुरंत बता दिए होंगे। तो Hindi में कितने स्वर हैं? Hindi में ग्यारह स्वर हैं, है ना। आप लोगों को तो पता है सभी स्वरों का नाम। आगे चलते हैं। ढ, ढ से ढक्कन वर्ण किस वर्ग में आता है? तो इसका उत्तर क्या होगा? ढ से ढक्कन जो है वह किस वर्ण में आता है? तो यह आता है ट वर्ग में, है ना। जब हम क ख ग घ पढ़ते हैं तो जो ट वर्ण होता है, जो ट का वर्ग होता है उसमें क्या आता है? ढ से ढक्कन, है ना। जैसे सब लोग बोलते हैं एक दूसरे को ढक्कन, तो ढ से ढक्कन। अगला देखिए, भाषा शिक्षण में शरीर, शारीरिक समस्याओं के नाम बताइए। तो भाषा शिक्षण में शारीरिक समस्याओं के नाम बताना है आपको। तो कौन से होंगे? तो वे होंगे दृष्टि दोष, उच्चारण दोष और श्रवण दोष। तो भाषा शिक्षण में ये जो शारीरिक चीजें हैं इसमें कौन कौन सी समस्या होती है देखते हैं। दृष्टि दोष का अर्थ हुआ कि अगर हम देख नहीं पाएंगे या भाषा को देख नहीं पाएंगे तो उसको क्या करेंगे, पढ़ नहीं पाएंगे। उच्चारण दोष, हम लोग क्या करते हैं, बहुत से वर्ड, बहुत से शब्द गलत बोलते हैं। और श्रवण दोष क्या होता है, हम लोग सुनने में भी गलतियां कर देते हैं कभी-कभी, ठीक है। इतनी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न आपका, भाषा शिक्षण के पक्ष में कौन कौन से हैं ना। तो भाषा शिक्षण के पक्ष में कौन कौन से हैं, तो वह कौन कौन से हैं? तो वो है पठन, लेखन और व्याकरण। जो भाषा शिक्षण का पक्ष है वे कौन कौन है? तो वे है पठन है, लेखन है और व्याकरण है। यानी जब पढ़ना, लिखना और जो ग्रामर है वह क्या होता है, इसका महत्वपूर्ण भाग होता है, है ना। अगला प्रश्न देखिए कि आय का विलोम क्या होगा। आय का विलोम क्या होगा? आय का मतलब क्या होता है? आय का मतलब जो हम कमाते हैं, है ना, उसको हम क्या कहते हैं, आय कहते हैं। तो आय का उल्टा क्या हो जाएगा, कमाना का क्या हो जाएगा, गंवाना। तो गंवाना का क्या होगा, व्यय, है ना। तो आय का उल्टा क्या होगा, व्यय होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि योद्धा का तद्भव शब्द क्या होगा। जो योद्धा है, योद्धा का तद्भव शब्द क्या होगा? तो योद्धा का तद्भव शब्द क्या होगा?
तो योद्धा का तद्भव शब्द है जोधा, ठीक है। योद्धा का तद्भव शब्द क्या होगा? जोधा होगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद बताइए। व्युत्पत्ति, व्युत्पत्ति का मतलब आप लोग समझते होंगे फिर से उत्पन्न होना। तो व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद बताइए, कितने शब्द होते हैं? तो वे होते हैं तीन, ठीक है। कौन कौन से? रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़। तीन भेद होते हैं, कौन कौन से? रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़। यह है आपके व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद। अगला प्रश्न देखते हैं, पाहुन किसका पर्याय रूप है? पाहुन किसका पर्याय रूप है, इसका उत्तर बताइए आप लोग। तो पाहुन किसका मतलब होता है? अतिथि का, है ना। तो अतिथि का पर्याय क्या है? पाहुन। अगला प्रश्न है आपका, बस खत्म। तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों आई होप आपको इस वीडियो में मजा आया होगा। जो भी समस्याएं हैं इस वीडियो से लेके या आपको कहीं भी कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। आपको इसी प्रकार की और वीडियो भी चाहिए प्लीज़ हमें हर चीज़ पे कमेंट करिएगा। आपके मन में जो भी चीज़ें हों सभी के लिए आप कमेंट करिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको आपके एग्जाम से रिलेटेड सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।